नमस्कार दोस्तो टेक्नलोजी अपडेट में आपका स्वागत है और मैं आपका दोष्ट बिजय जे हो दोस्तो हमारे हाथ में जो है आइपोन 13 pro तो यहां पे आप देख सकते हैं दोस्तो कि हमने लिया है लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि यह आईफॉन तो ले लेते हैं बट उसको switch off नहीं कर पाते हैं। उसको switch off कैसे करना है यह पता नहीं होता है। तो आज के वीडियो में हम आपको यहीं बताएंगे कि आप अपने iPhone 13 Pro को कैसे switch off करेंगे। दो तरीके इसे बताएंगे जिससे आप अपने मोबाइल को switch off कर सकते हैं या shutdown कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को सुरू करने से पहले दोस्तों हम आपसे निवेदन करना चाहते हैं आप हमारे चैनल को subscribe कर लें प्यारा सा bell बटन दबा दें ताकि हमारा update आप तक मिलता रहे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों एक है यह बटन जो है इसको दबेंगे तो लॉक हो जाएगा लेकिन सबसे असान तरीका है यहाँ पे देखिए डाउन बटन है और यह दोनों एक साथ हम प्रेस करेंगे तब यहाँ पे देखिए slide to power off यहाँ पे आता है दोनों एक साथ प्रेस करेंगे तब यहाँ पे slide to power off का option आएगा अगर slide कर देते हैं तो power off हो जाएगा दूसरा जो तरीका है वो setting में जाएंगे setting में जाने के बाद general में हम click करेंगे general पर जैसे click करेंगे तो नीचे आएंगे और नीचे यहाँ पे shutdown का option आएगा है यहाँ पे आप click करके shutdown कर सकते हैं तो आसा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा कि आप iPhone 13 को कैसे shutdown कर सकते हैं दो तरीके हैं जो कि setting में जाकर और दूसरा है यहाँ से और यहाँ से डिरेक्ट अगर यह चाहते हैं कि डाप करके off करें तो आपका mobile off होने वाला नहीं है तो आसा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा तो फिर मिलेंगे आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए दीजे इजाजत नमस्कार